तो आज ब्लॉगिंग से कुछ हट करके आप सभी के लिए एक पोईट्री लेकर आया हूँ तो ये जो पोईट्री है वो हम लड़कों के बारे में है चूँकि लड़कियों के लिए बात करने के लिए हर कोई है आज इंटरनेशनल विमेंस्टेस सब को पता होता है लेकिन इंटरनेशनल मेंस्टेक कब है वो किसी को नहीं पता होता है आज हर जगह लड़कियों के लिए प्रोटेस्ट होते हैं सब कुछ होता है बट लड़कों के लिए कोई बात नहीं करता है जबकि हम सब के जो पापा होते हैं वो हमारी बैकबोन होते हैं तो आज लड़कों के बारे में कुछ लिखा हुआ है कि हम लड़के किसी के सामने रो नहीं पाते हैं, हम लड़के पापा तो दूर की बात मम्मी को गले लगाने में भी अख्वोर्ट फिल कर जाते हैं, कि हम लड़के जिने इमोसंस का तो पता नहीं पर गुस्सा पूरा दिखाते हैं और किसी लड़की के सामने स्मार्ट बनने के चकर में हम अपने फ्रेंज को भूल जाते हैं, हम लड़के आसु दिन के लिए नहीं, रात के लिए बचाते हैं हम लड़के सिलेंडर का जीने पता नहीं ये हम लड़के सिलेंडर का जीने पता नहीं पर लड़की को मौका मिलते ही गोद में उठाते हैं हमारी कोई एक मान जाए तो हम उसकी सो मान जाते हैं जो रोने के लिए बात्रूम का बहाना बनाते हैं, लड़के खुस्यों का पता नहीं, पर गमों में किसी का हमदर्द बन जाते हैं आप सब को पता हम लड़के जिने खुबसूर्ती का पता नहीं पर तारीफ हर लड़की की कर जाते हैं, आप अपने college life, school life से relate करें इसे, कि हम लड़के जीरे खुबसूरती का तो पता नहीं, पर तारीफ हर लड़की की कर आते हैं, हम वही लड़की हैं, जो आपको someone special feel कराने के चक्कर में, बस आपके ही चक्कर लगाते रहते हैं, और अंत मैं लड़कों के, क्योंकि मैं भी एक लड़का हूँ, तो मैं आप सभी को लड़कों के लिए बोलना चाहूंगा, और हर लड़की को बोलूगा, कि पत्थर दिल नहीं हम लड़के, हम में भी नमी हैं, बस कुछ भया नहीं कर पाते, बस इतनी सी कमी हैं, तो दोस्तों ये रहा आज का कवीता, उमीद करता हूँ, आप सभी को पसंद आगा, अगर पसंद आए तो प्लीज कमेंट सेक्शन में एगरी जड़ू बोलना, और ये रहा आज का पूरा कवीता, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक करे, कमेट करे, सियर करे और हाँ अगर चैनल पे नहे हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना थांक्यू और लव यू अल